Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो में हम लोग break of the day in The Trenches, जो कि आइजैक रोजनबर्ग की काफी फेमस पोएम है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है, वीडियो के थ्रू आप लोग की हेल्प होती है ना, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन लिखे हुए हैं। इंट्रोडक्शन में है break of day in The Trenches, मतलब ट्रेंचेस। सबसे पहले यहाँ ट्रेंचेस क्या होता है ना, युद्ध में ना सैनिक जो एक जमीन के अंदर गड्ढा बनाते हैं लंबा सा, और उसमें फिर दस पंद्रह सैनिक ऐसे रहते हैं और फिर लड़ाई करते हैं। जैसे कि आप पिक्चर में साइड में हम स्क्रीनशॉट मेंशन कर दिए, आप देख सकते हैं। तो उस तरीके से ना ट्रेंचेस बनाया जाता था। तो उसी टाइम उसी में जो ब्रेक मिला, थोड़ा सा गैप मिलता है ट्रेंचेस में युद्ध करते समय, लड़ाई करते समय। ऑथर खुद एक सैनिक थे, सोल्जर थे, तो उस टाइम जो ब्रेक मिला ट्रेंचेस में, तो ऑथर के मन में उस टाइम जो थॉट आता है ना, उसी थॉट को एक्सप्रेस किए हुए हैं ऑथर इस पोएम के जरिए। तो break of the day in The Trenches, trenches आप लोग समझ गए अब क्या होता है। इस ए पोएम, पोएम है कंपोज बाय आइजैक रोजनबर्ग, जिसको कि कंपोज किया गया, लिखा गया है आइजैक रोजनबर्ग के द्वारा। द ग्रेट वॉर पोएट, जो कि एक महान war poet during the modern age, जो कि मॉडर्न एज के महान वॉर पोएट थे। This poem is an illustration, यह पोएम एक इलस्ट्रेशन, इट मीन्स एक चित्रण है, व्याख्या है of the futility of war, war की निरर्थकता को दिखाता है, व्यर्थता को दिखाता है, and the folly of the person, folly it means एक पाखंड बोल सकते हैं, मूर्खता को दिखाता है लोगों की, who are engaged in first world war, जो कि इंगेज थे, शामिल थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, जो कि नाइनटीन फोर्टीन से लेके नाइनटीन एटीन तक चला। अब आगे है रोजनबर्ग हिमसेल्फ, रोजनबर्ग जो खुद है ना, is fighting in the war as a soldier, एक सैनिक के रूप में खुद वॉर में लड़ रहे थे युद्ध में। Showing the futility of war, war की व्यर्थता को, निरर्थकता को दिखाते हुए रोजनबर्ग सेज, रोजनबर्ग कहते हैं नथिंग कैन जस्टिफाई वॉर, कि कोई भी चीज ना वॉर को जस्टिफाई नहीं कर सकता, कोई भी सिचुएशन, कोई भी कारण वॉर को, युद्ध को सही नहीं बता सकता, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक और चीज डिस्कस करेंगे, कोई भी वॉर पोएट हो, चाहे वो रूपर्ट ब्रूक हो, आइजैक रोजनबर्ग हो, विल्फ्रेड ओवन हो, ये सारे वॉर पोएट है, लेकिन इनमें से कोई भी ना वॉर को, युद्ध को सपोर्ट नहीं करता, सब युद्ध के अगेंस्ट थे। सबका कहना है कि युद्ध से बहुत ज्यादा विनाश होता है, मासूम लोग मारे जाते हैं। अब आगे है this poem was written in nineteen sixteen, इस पोएम को भी नाइनटीन सिक्सटीन में लिखा गया। It was a stream of consciousness narrative, इसको स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस नैरेटिव तरीके से बताया गया, सुनाया गया। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस क्या हो जाता है ना, किसी इंसान के डीपेस्ट थॉट के बारे में पढ़ते हैं, जानते हैं कि इंसान के माइंड में क्या चल रहा है। तो ये जो है ना स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस तरीके से लिखा गया, दैट टेक्स द रीडर, जो कि रीडर को, इट मीन्स हम लोग को, into the deepest and most desolate part of world war one. तो वर्ल्ड वॉर वन के हम लोग को मोस्ट डिसॉल्ट, इट मीन्स हम बोल सकते हैं विनाशकारी और वो मृत्यु, भय, उस वाले पार्ट में ले जाता है। अब आगे है the war is between the German and the English. English का मतलब होता है यहाँ इंग्लैंड। तो जो युद्ध चल रहा था, जिस युद्ध में आइजैक रोजनबर्ग खुद शामिल थे एज ए सोल्जर, तो वो युद्ध था जर्मन और इंग्लैंड के बीच में। अब आगे इन द पोएम, पोएम में Break of the Day in The Trenches, Break of the Day in Trenches में Rosenberg makes subtle comparison. Rosenberg जो है ना एक सूक्ष्म कंपैरिजन करते हैं, तुलना करते हैं between human beings and rat. किसके बीच में तुलना करते हैं? इंसान और रैट के बीच में, चूहे के बीच में। Through the medium of soldier, soldier it mean सैनिकों के माध्यम से, इन द ट्रेंचेस, उस ट्रेंचेस में, उस खाई में जो गड्ढे में जो सोल्जर है उनसे तुलना करते हैं। और क्यों तुलना करते हैं? क्योंकि सैनिक भी जो है वो ट्रेंचेस में है, खाई में है, और चूहा भी ऐसे ही छुप के बिल बना के रहता है अंदर खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो इस वजह से भी वो चूहे और सोल्जर को, सैनिक को का कंपैरिजन कर रहे हैं। The rat which is so friendly towards the English poet, rat चूहा जो कि फ्रेंडली है, मतलब क्लोज है इंग्लिश पोइट से, इंग्लिश पोइट इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं इंग्लैंड के सोल्जर से, will also cross no man's land. वो क्या करते हैं ना, वो चूहा एक तो इंग्लैंड के सोल्जर से क्लोज है, वो क्या करता है no man's land. No man's land मतलब हो जाता है दो देश के बीच की सीमा, और दो देश के बीच ऐसा जगह जिसपे दोनों में से किसी का अधिकार ना हो, ठीक है, ये बीच वाला सेक्शन जिसपे ना ही इधर वाले देश का अधिकार है ना ही इधर वाले देश का अधिकार है। तो वो नो मैंस लैंड में क्या होता है ना, उसको भी चूहा क्रॉस कर जाता है and make friends with the German enemy. तो जो जर्मन इनमी है, इट मीन जर्मन के साथ जो युद्ध चल रहा है, जर्मन जो सोल्जर है, तो उनके साथ भी क्या होता है ना, उनको भी चूहा फ्रेंड बना लेता है। द रैट जो चूहा है, दैट यूबिक्यूटस, इट मीन व्यापक फीचर्स, विशेषता दिखाता है वर्ल्ड वॉर वन के इमेजरी पिक्चर की। Here act as a reminder, यहाँ पे हम लोग के लिए एक रिमाइंडर, इट मीन्स एक याद दिलाने का काम करता है ऑफ इंग्लिश, इंग्लैंड वाले लोगों के लिए एंड जर्मन्स के लिए, ठीक है। Common humanity even in times of war, की इंसान मतलब कॉमन ह्यूमैनिटी, चूहा है ना, एक तरफ से इंग्लैंड के सोल्जर की तरफ से जर्मन के सोल्जर की तरफ जाके ना एक तरह से कॉमन ह्यूमैनिटी दिखाता है कि वॉर के टाइम भी, युद्ध के टाइम भी, चाहे वो जर्मन सोल्जर हो या इंग्लैंड के सोल्जर हो, उन लोग के अंदर थोड़ी सी मानवता बची हुई है। अबाउट आइजैक रोजनबर्ग, अब हम लोग आइजैक रोजनबर्ग के बारे में पढ़ लेते हैं। Isaac Rosenberg is known as great English trench poet, महान इंग्लिश ट्रेंच पोइट के नाम से जाने जाते हैं। His poem from the trench, उनकी जो पोएम थी ट्रेंच से, are recognised as some of the most outstanding poetry, वो जानी जाती है वन ऑफ द मोस्ट उत्कृष्ट पोएम के रूप में, कविता के रूप में, written during first world war one, जिसको कि वर्ल्ड वॉर वन के दौरान या फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान लिखा गया, ठीक है। फिर से यहाँ पे हम डेट मेंशन किए हैं वर्ल्ड वॉर वन का। ही वॉज ओनली 28, वह सिर्फ 28 साल के थे व्हेन ही डाइड, जब उनकी मृत्यु हुई। He was killed while fighting in the world war one, उसकी उनकी मृत्यु जो हुई वर्ल्ड वॉर वन में युद्ध करते टाइम ही हुई। Among his world famous war poem, उनके वर्ल्ड फेमस वॉर पोएम में शामिल है Dead Man's Dump, on receiving news of the war, August 1914, Break of the Day in the Trenches, God and the Jew, ये सब उनका फेमस पोएम है। ही रोट, वह लिखते हैं, I never join the army from patriotic reason. वो क्या लिखते हैं कि मैंने कभी आर्मी नहीं, आर्मी इसलिए नहीं ज्वाइन की कि उनके अंदर देशभक्ति थी, ऐसा लाइन जो है वो आइजैक रोजनबर्ग कहते हैं। अब आगे है स्ट्रक्चर ऑफ द पोएम, इस पोएम का स्ट्रक्चर या फॉर्म क्या है। The poem is written in a long stanza, poem को एक लंबे स्टांजा कंसिस्टिंग ऑफ 26 लाइंस, मतलब 26 लाइंस की लंबी सी पोएम है, उस फॉर्म में लिखी गई है। It does not follow a particular rhyme scheme, या कोई पार्टिकुलर राइम स्कीम फॉलो नहीं करती है।
और ए स्पेसिफिक रिदमिक पैटर्न, ना ही कोई rhythmic pattern. So the poem is written in free verse, इसलिए पोएम कोई भी पैटर्न फॉलो नहीं कर रही है। इस वजह से हम कह सकते हैं कि पोएम जो है फ्री वर्स स्टाइल में लिखी गई है, किसी भी तरीके के रूल्स रेगुलेशन को पोएम लिखते टाइम फॉलो नहीं किया गया। अब आगे themes of the poem, poem का जो विषय है, पहला है हॉरर ऑफ वॉर, वॉर के डर को, युद्ध को के डर को दिखाया गया। The irrationality of war, war की इरेशनैलिटी तर्कहीनता को दिखाया गया है। द अनआइडियलिंग ऑफ वॉर, वॉर की फिर से अनआइडियलिंग, आइडियल यानी हो जाता है आदर्श, तो किस तरह से अनादर्श है वॉर, हम लोग के लिए अच्छा नहीं है, वो दिखाया गया। The devastation of war, devastation it means हम लोग बोल सकते हैं वॉर से जो तबाही होती है वो दिखाया गया है। अब आगे summary of the poem, poem की समरी देख लेते हैं या एनालिसिस कर लेते हैं क्या है। As the soldier was about to build the wall in the trenches, अब जो सोल्जर है युद्ध में वो क्या कर रहे हैं ना, वॉल बना रहे हैं युद्ध में लड़ने के लिए, ट्रेंचेस इट मीन्स खाई का वॉल बना रहे हैं, दीवार बना रहे हैं। He was touched by the live rat, तभी उनको क्या होता है ना कि एक लाइव रैट, एक जीवित रैट के द्वारा, चूहा के द्वारा टच कर लिया जाता है। Whose cosmopolitan sympathise he appreciate, जिसकी की सर्वव्यापकता कि चूहा कहीं भी जा सकता है ना, लेखक जो है चूहे की सर्वव्यापकता को अप्रिशिएट करते हैं और एक सिंपैथाइज भी करते हैं, सहानुभूति भी दिखाते हैं चूहे से। The rat touches the English hand, rat पहले तो इंग्लिश हैंड को टच करता है, मतलब इंग्लैंड के सोल्जर को टच करता है उसके हैंड को, and will even touch the hand of German soldier, और फिर जर्मन सोल्जर के पास जाके जर्मन सोल्जर को भी टच कर लेता है। ठीक है, दोनों तरफ के सोल्जर को, सैनिक को टच कर रहा है rat. It does not make discrimination, मतलब जो भेदभाव होता है, जो चूहा है भेदभाव नहीं करता, बिटवीन फ्रेंड्स एंड एनिमी, कि उनके कौन फ्रेंड है, कौन उनके कौन, उसके कौन एनिमी है, शत्रु है, दिस और दैट, यह और वह के बीच में, माइन एंड योर्स, मेरा तुम्हारा, एंड मैनी अदर्स। तो चूहा जो है इन सब के बीच में डिफरेंस नहीं करता है। Human beings are very inferior to rats, human beings जो है, इंसान जो है वो इंफीरियर, इट मीन्स बहुत नीच हीन हो गया है, रैट से भी ज्यादा छोटा हो गया है। In the sense that they make the discrimination, क्योंकि जो चूहा है वो मतलब डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं कर रहा, लेकिन जो इंसान है ना आज के डेट में वो क्या करने लगा, डिस्क्रिमिनेशन करने लगा, भेदभाव करने लगा। Human discrimination is a responsible factor behind the war, और पोइट का मानना है कि यही ह्यूमन डिस्क्रिमिनेशन की वजह से, इंसान के भेदभाव करने की वजह से क्या होता है, वॉर होता है, युद्ध होता है। Human beings are so pervasive and hateful, इंसान जो है काफी घृणा से भर गया है, that they even shoot the rat, कि और इतना ज्यादा घृणा इंसान के अंदर आ गया है ना कि वह चूहा को भी शूट कर देता, मार देता, उस पर गोली चला देता, इफ दे न्यू अबाउट, अगर वो जान जाता, इट्स फेयर एटीट्यूड। पोइट का कहना है कि अगर वहां के जो जर्मन सोल्जर हैं या कोई भी सोल्जर है दोनों में से, तो दोनों में से किसी को पता चल जाता है ना कि चूहा का क्या रवैया है, क्या एटीट्यूड है, चूहा क्या किया है, तो वो लोग चूहा को भी शूट कर देते हैं। इट मीन्स अगर जर्मन को पता चलता है कि वो या इंग्लैंड की तरफ से आया है तो जर्मन सैनिक क्या करते हैं ना, चूहा को भी मार देते हैं। या इंग्लैंड वाले सैनिक को पता चल जाता है कि वो जर्मन वाले सैनिक की तरफ से आया हुआ है चूहा, इंग्लैंड वाले सैनिक भी चूहा को मार देते हैं।
They transfer their mutual hatred, वो लोग क्या करते हैं ना, अपने म्यूचुअल इट मीन्स आपसी हेट्रेड को, आपसी घृणा को ट्रांसफर कर देते हैं फॉर ईच अदर, एक दूसरे के प्रति जो उनके अंदर घृणा है ना तो उसको ट्रांसफर कर देते हैं on to the rat, rat के अंदर भी ट्रांसफर कर देते हैं। उन लोग की घृणा का शिकार जो है उस चूहे को भी होना पड़ता है। अगर किसी को पता चल जाता है कि चूहा रियलिटी में क्या कर रहा है, उसका मतलब क्या रवैया है। The speaker invites the rat, speaker जो है वक्ता वो रैट को इनवाइट करता है to look at his eyes, कि उसकी आंखों में देखे, where the iron flame and aghast hurt dominate. Poet क्या कहते हैं ना, स्पीकर वक्ता जो मतलब सोल्जर भी है, वो कहते हैं कि उनकी आंखों में चूहा देख के अंदर अब सिर्फ क्या भरा हुआ है ना, एक फ्लेम, क्रोध, गुस्सा, डर, भय, ये सब भरा हुआ है, ठीक है। The human eye should be full of love, जबकि इंसान का जो आई होना चाहिए, आंख होना चाहिए, वो लव, प्यार होना चाहिए उसके अंदर, अफेक्शन, स्नेह होना चाहिए, काइंडनेस, दयालुता होनी चाहिए, एंड बेनिवोलेंस, भलाई होना चाहिए, दूसरे की भलाई करने की भावना होना चाहिए इंसान के अंदर। बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण, दोज ह्यूमन वर्च्यूज, जो वो इंसान का जो गुण होता है, kindness, affection, love, benevolence, it means भलाई, have been replaced by cruelty, उसको रिप्लेस कर दिया गया है, हटा दिया गया है, मतलब अच्छाई की जगह इंसान के अंदर बुराई ले लिया है, क्रुएलिटी, क्रूरता, हेट्रेड, घृणा आ गया है, सेंस ऑफ रिवेंज, एक बदले की भावना आ गई है, and the desire for mutual destruction, और एक दूस-, एक दूसरे की तबाही का एक डिजायर आ गया, इच्छा आ गया है कि एक दूसरे को बर्बाद करना है, ठीक है। तो इंसान के अंदर से सारी अच्छाई खत्म हो गई और सिर्फ बुराई आ गई है, पोइट कहना चाह रहे हैं। The speaker feels inferior to the rat, rat से भी छोटा फील करते हैं स्पीकर, हीन फील करते हैं, for not being able to maintain universal sympathize like him, कि उनके अंदर जो है, उनको जो है सार्वभौमिक सहानुभूति मतलब जो है चूहे के जैसे उनके अंदर नहीं है, तो इस वजह से जो है स्पीकर भी यहाँ पे छोटा फील करते हैं, हीन फील करते हैं। Next speaker commenting on human nature, human nature के बारे में बात करते हुए जो स्पीकर है अगला, using the image of flower poppies, poppies flower का इमेज यूज करते हैं, जो कि आप यहाँ स्क्रीनशॉट में साइड में देख रहे हो, काफी सुंदर फ्लावर होता है, तो इससे ह्यूमन के नेचर को कंपेयर करते हैं। Poppies have roots in human veins, वो कहते हैं कि पॉपीज का जो रूट होता है ना, जड़ होता है ना, इंसान के वेन्स इट मीन्स नसों में होता है। मीन्स टू से, यहाँ कहने का अर्थ होता है कि it symbolically stands for humanity, जो पॉपीज फ्लावर है ना वो ह्यूमैनिटी का प्रतीक है, ह्यूमैनिटी के चिन्ह के रूप में यूज किया गया है। इट मीन्स इंसान के अंदर जो होता है ना ह्यूमैनिटी होता है। पोइट का कहना है कि पॉपीज जो है इंसान के नशों में बात कर रहे हैं, तो इट मीन्स इंसान के नशों में, इंसान के अंदर ह्यूमैनिटी होती है, दयालुता होती है। The speaker further complains, speaker आगे कंप्लेन करते हैं, शिकायत करते हैं दैट ये पोएम का लाइन लिखे हुए हैं, poppies whose roots are in veins, poem का लाइन है, are dropping day by day, लेकिन जो इंसान के अंदर जो पॉपीज फ्लावर है, जो ह्यूमैनिटी का प्रतीक है, मानवता का, वो ड्रॉपिंग यानी क-, दिन पर दिन खराब होता जा रहा है, सूखता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है। Poppies are flower standing for humanity, poppies जो फ्लावर है वो ह्यूमैनिटी के प्रतीक है, ह्यूमैनिटी के लिए है। बट द ह्यूमनिस्ट फ्लावर, लेकिन जो ह्यूमनिस्ट फ्लावर है, जो प्रतीक माना गया है मानवता का, has been gradually dropping flower, वो धीरे धीरे गिरते जा रहे हैं, नष्ट होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। But the poem raises hope, लेकिन जो पोएम है एक आशा जगाती है, विद द स्पीकर क्लेम, स्पीकर के इस क्लेम के साथ, इस दावे के साथ, दैट हिज पॉपी, जो उनका पॉपी है, यानी पोएट के अंदर जो पॉपी है, इट मीन्स ह्यूमैनिटी है, is safe for just a little while, वो अभी कुछ टाइम के लिए सेफ है, कुछ टाइम के लिए, मतलब पोएट बोलते हैं कि उनके अंदर ह्यूमैनिटी बाकी है। डिस्पाइट बीइंग ए सोल्जर, एक सोल्जर होने के बावजूद, he is aware of human degeneration, वह ह्यूमन के पतन को लेके अवेयर है, उनको पता है कि इनसे युद्ध से जो है ह्यूमन का नाश हो रहा है, इंसान खत्म हो रहा है। एंड दिस अवेयरनेस, और यही जो जागरूकता है, is the source of hope, यह उनकी होप का कारण बनता है, उनकी आशा का कारण बनता है। इट मीन्स पोएट कहना चाह रहे हैं कि अभी उनके अंदर थोड़ा सा पॉपीज है, इट मीन्स ह्यूमैनिटी है, मानवता है। अब आगे ऑन वन हैंड, वहीं एक तरफ, the poppy is the symbol of hope, जो पॉपी फ्लावर है वो होप का सिंबल है, इट मीन्स आशा का प्रतीक है इन द पोएम, पोएम में। But on the next hand, और वहीं दूसरी तरफ, it is the symbol of war, यह युद्ध का भी प्रतीक है वो पॉपी फ्लावर रेड कलर वाला। स्पेशली इट्स रेडनेस, और स्पेशली जो इसकी लालिमा है, रेडनेस है, रेड कलर है, स्टैंड्स फॉर द ब्लड, वो किसको डिनोट करता है, ब्लड को दिखाता है, ठीक है, क्योंकि ब्लड भी रेड होता है और पॉपी फ्लावर भी रेड है। और डेड सोल्जर, मतलब डेड जो सोल्जर है, सैनिक है, उनके ब्लड का सिंबल है poppy flower. And it grows on the dead body, और जो ये पॉपी फ्लावर है वो डेड बॉडी उगता है of the soldier in the battle, तो बैटल में जो युद्ध में मारे जाते हैं सैनिक ना, उनके डेड बॉडी पे ये फ्लावर उगता है। The whitening of dust on the poppy, और जो व्हाइट कलर का मतलब डस्ट है पॉपी फ्लावर पे, signifies the process of dying, वो मतलब एक प्रतीक है, चिन्ह है डाइंग के प्रोसेस का, मरने की प्रक्रिया का, ऑफ द पॉपी, पॉपी के, विच मेटाफोरिकली, जिसका कि जो कि एक रूपक के रूप में यूज किया गया, मींस द अपकमिंग डेथ, जिसका कि अर्थ होता है कि पॉपी फ्लावर है ना, रेड से धीरे धीरे उसके ऊपर व्हाइट कलर का डस्ट जम रहा है, इट मीन्स वो धीरे धीरे मुरझा रहा है। तो ये है ना सोल्जर के मरने की प्रक्रिया को दर्शा रहा है कि सोल्जर का, सैनिक का कुछ टाइम बाद जो है ना अंत हो जाएगा। Upcoming death of the poetic persona, it means काव्यात्मक व्यक्तित्व की भी कुछ टाइम के बाद डेथ हो जाएगी। It means poet at the end कहना चाह रहे हैं कि कुछ टाइम के बाद जो है पोएट खुद नहीं बच पाएंगे युद्ध में। अब आगे कंक्लूजन मेंशन किए हुए, निष्कर्ष। दस इस प्रकार वी कैन से, हम लोग कहते हैं that break of the day in trenches जो है is recognise as the most admired poem of the first world war. First world war के टाइम का ना मोस्ट रिकॉग्नाइज्ड, इट मीन्स काफी रिकॉग्नाइज्ड, इट मीन्स प्रसिद्ध, फेमस पोएम है और मोस्ट एडमायर्ड, जिसको बहुत ज्यादा प्रशंसा मिली है, उन पोएम में से है बाय आइजैक रोजनबर्ग। तो आइजैक रोजनबर्ग के द्वारा लिखी गई पोएम में से, या जितनी भी poem world first world war के दौरान लिखी गई उन सब में से one of the most famous poem है ये break of the day in the trenches. अब आगे है the everyday horror of the war, मतलब जो प्रतिदिन एक भय होता था वॉर का, युद्ध का। And the sentiments of the soldier, और सेंटिमेंट्स इट मीन्स जो भावनाएं होती थी सोल्जर की, सैनिक की, आर एक्सप्रेस्ड वेरी वेल, ये बहुत अच्छे से एक्सप्रेस की गई है, बहुत अच्छे से इस चीज का व्याख्या किया गया है, मतलब सैनिकों के भावना का, विदाउट एनी सेंटिमेंटैलिटी, बिना किसी भावना में परिवर्तन किए हुए, भावुक हुए हुए बहुत अच्छे से जो है सोल्जर सैनिकों की भावना को एक्सप्रेस किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, वीडियो के थ्रू आपकी हेल्प हुई, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।